Hello friends, I welcome you all in my YouTube channel. आज के इस यूट्यूब वीडियो में हम जानेंगे मासिक धर्म से होने वाली कुछ समस्याएं, ऐसी समस्याएं जिससे हर लड़की, हर महिला गुजरती है। जैसा कि हम जानते हैं कि दर्द होना एक बहुत ही आम सी बात है, पर कुछ महिलाओं को उन दर्द के साथ-साथ ज़्यादा हैवी फ्लो से भी डील करना पड़ता है। कुछ महिलाओं को क्रैम्प्स की दिक्कत होती है। कुछ महिलाएं इतनी ज़्यादा परेशान हो जाती हैं कि उन्हें चक्कर आ जाते हैं, वो बेहोश तक हो जाती हैं। पर महिलाएं ये नहीं जान पाती हैं कि मासिक धर्म के दौरान उन्हें किन चीज़ों का प्रयोग करना चाहिए, उन्हें ऐसी किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जिसकी मदद से उनके मासिक धर्म में वो अच्छे से हेल्दी लाइफ जिए और वो इन मासिक धर्म का अच्छे से सामना कर सकें। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ ऐसे आसान से घरेलू उपाय जिनकी मदद से हम मासिक धर्म से अच्छे से निपट सकते हैं और उनका सामना कर सकते हैं। मैं कहना चाहूँगी कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस चैनल से संबंधित हर नोटिफिकेशन, हर जानकारी आपको वक्त पे मिलती रहे। दोस्तों, अगर आपने अपने पर्सनल एरियाज़ को या प्राइवेट एरियाज़ को शेव नहीं कर रखा है तो मैं सब महिलाओं से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप प्लीज़ उन एरियाज़ को शेव करके रखिए ताकि वहाँ की हेयर्स की वजह से आपको कुछ प्रॉब्लम ना आए। कई बार कुछ महिलाओं को उन हेयर्स की वजह से बहुत सी इरिटेशन, जलन का सामना करना पड़ता है जो उन्हें मासिक धर्म में बहुत नुकसान पहुंचाती है। अगली चीज़, अगर आपको ज़्यादा दर्द है तो आप मासिक धर्म के दौरान योगा कर सकती हैं। जैसा कि आप इसमें देख रही हैं कि महिला किस प्रकार से योगा कर रही है, आपको उसी प्रकार से थोड़ी देर के लिए योगा की मुद्रा में रहना है। इस मुद्रा में रहने से आपके पेट का दर्द काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। अगर आप बहुत ज़्यादा दर्द से और हैवी ब्लीडिंग से परेशान हैं तो आप पेपरमिंट टी यानी कि पुदीने की चाय और रसबेरी टी को इस्तेमाल कर सकते हैं। पुदीने की चाय अक्सर काम आती है आपकी ज़्यादा ब्लीडिंग को, अगर आपको हैवी फ्लो हो रहा है तो उसे कम करने में मददगार साबित होगी। और आप रसबेरी टी लेते हैं तो उससे उत्पन्न आपको क्रैम्प्स या दर्द जो भी होते हैं वो आपको निजात दिलाएंगे। तो ये थे पेपरमिंट टी और रसबेरी टी को इस्तेमाल करने के मासिक धर्म में कुछ फ़ायदे। अगर आपको बहुत ज़्यादा दर्द है तो आप अपने दर्द वाले हिस्से में एक गर्म बैग को रख सकती हैं। वहाँ पे 10 से 15 मिनट रखिए। आप देखेंगी कि आपके क्रैम्प्स में और आपके दर्द में बहुत हद तक छुटकारा मिला है। आप इसे दिन में 2 से 3 बार कर सकती हैं अगर आपको ज़्यादा पेन है तो। जिन महिलाओं को दर्द की शिकायत रहती है वो ज़्यादा से ज़्यादा केले का प्रयोग करें और डार्क चॉकलेट का प्रयोग करें।
केला और डार्क चॉकलेट दर्द में बहुत निजात देता है। जो महिलाएं केला नहीं खा पाती हैं वो चाहें तो केले का शेक पी सकती हैं, उससे भी उन्हें काफ़ी लाभ प्रदान होगा। एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है जो महिलाएं भूल जाती हैं, वो ये कि मासिक धर्म के दौरान
आप अपने प्राइवेट एरियाज़ की सफाई बहुत अच्छे से करिए।
आप चाहें तो बाज़ार में उपलब्ध या मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध कोई भी एक क्लिनजिंग लिक्विड ले सकती हैं और उसे पीरियड्स में कम से कम दो बार इस्तेमाल करें ताकि आपके पीरियड्स का एरिया यानी कि आपका प्राइवेट एरिया बहुत ही साफ सुथरा रहे और उन दिनों आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो। ये थे कुछ आसान से तरीके जिनकी मदद से आप अपने मासिक धर्म में दर्द से और हैवी ब्लीडिंग से निजात पा सकती हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। अगर आपको इस चैनल से संबंधित या इस वीडियो से संबंधित कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन डालिए, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगी। इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया।